සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
अब मैं सुधीर सर से गुजारिश करूंगा कि आप आइए सर, थोड़े समय के लिए आप कॉन्सेप्ट को रखें। सुधीर सर।
कंसेप्ट तो आज डॉक्टर साहब ने बहुत बढ़िया रखा है, लाजवाब रखा है। और अब हमारे कंसेप्ट देने वाले तो बहुत पैदा हो गए और लगातार लगातार जो हम कंसेप्ट पे कंसेप्ट दिए जा रहे हैं, उसका नतीजा है कि जनवरी में हमने सोचा था कि संख्या 300 पहुंचेगी, मगर जनवरी पूरी नहीं हुई और उससे पहले ही 332, 323, 324 सभी, और बहुत सारे लोग जुड़ नहीं पाते नेट की वजह से। और हर व्यक्ति नेट पे अकेला नहीं सुनता, परिवार पूरा सुनता है, तीन चार लोग साथ होते हैं, तो लगभग 1200, 1300, 1400, 1500 लोग जनवरी में लगातार मीटिंग में सुन रहे हैं। आज भी हमारी जो मीटिंग है वो एक हरियाणा के अंदर हुई है, सांपला में दो मीटिंग हुई है, इसको बताएंगे सुधीर कुमार जी अभी आके। और एक मीटिंग वर्चुअल हुई है जो हरियाणा के अंदर ही हुई है, जो हमारे परिहार साहब ने ली है, वो बताएंगे। लगातार मीटिंग चल रही है और काम बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है। और एक मीटिंग आज हमारी जो वर्चुअल थी वो बिजनौर की थी, जिसमें 100 से ऊपर साथी जुड़े। वो हालांकि एक्चुअल होनी थी मगर एक्चुअल नहीं हो पाई। उसका कारण ये रहा कि कोविड की वजह से वहां परमिशन नहीं मिली। और 30 तारीख की जो 500 लोगों की मीटिंग थी नागपुर में दीक्षा भूमि के अंदर, दीक्षा भूमि में जो मीटिंग होती है बहुत जानदार होती है, बहुत शानदार होती है। 500 खास लोग वहां बुलाए गए थे, मगर 30 तारीख की मीटिंग वहां भी परमिशन नहीं हुई। तो 30 तारीख को मीटिंग यहाँ जूम पर होगी। तो सभी साथी जितने भी हैं, क्योंकि इस जूम की जो लिमिट है वो 500 तक है, तो जिसको मीटिंग में जुड़ना हो 30 तारीख को वो जल्दी जुड़े, क्योंकि जो बाद में जुड़ेगा फिर ये पोर्टल आगे उसको ले नहीं पाएगा, क्योंकि इसकी लिमिट ही 500 तक है। तो यहाँ जो जितना भी काम चल रहा है और जितने भाई यहाँ हम कंसेप्ट बता रहे हैं, इस कंसेप्ट की एक खास बात है। इस कंसेप्ट में ना तो डंडा है, ना रिवॉल्वर है, ना बंदूक है, ना पिस्तौल है, ना दो दो हाथ हो रहे हैं, ना कुश्ती है, ना ही यहाँ किसी को ललकारा जा रहा है, ना यहाँ किसी को धमकाया जा रहा है, ना लड़ने की बात हो रही है और ना ही लड़ने की बात को अलाउ करते हैं और ना ही इसके समर्थन में जाते हैं और ना ही किसी को उकसाते हैं, ना ही कहते हैं। क्योंकि लड़ना है, जो युद्ध दिया है, ये जो मेरे पीछे दो महापुरुष बैठे हुए हैं, एक जो हमारे पिता में है जिनको हम सिद्धार्थ गौतम या बुद्ध बोलते हैं, बहुत सारे नाम हैं इनके, तो हजारों नाम हैं। और दूसरे जो पिता में हमारे हैं, जो आधुनिक पिता में हैं, जो डॉक्टर बी आर Ambedkar हैं, इन दोनों ने ही जो हमें युद्ध की कला सिखाई है, वो कला सिखाई है वैचारिक युद्ध, यानी विचार का युद्ध, यानी थॉट्स का, यानी आइडियाज़ का युद्ध। और इसको युद्ध को हम दूसरे शब्दों में कह सकें या बुद्ध के समय कहें तो मन का युद्ध, यानी मानसिक युद्ध। और जो मानसिक युद्ध होता है उसे लड़ने के लिए विचार और मन चाहिए। और अगर आपके पास में विचार और मन नहीं है तो फिर युद्ध में मत उतरना, अपने घर जाओ, आटा गूथो, रोटी बनाओ, खाओ और सो जाओ, फिर आपके बस की नहीं है। क्योंकि यहाँ आपका शरीर कितना तगड़ा है इससे फ़र्क नहीं पड़ता, आपका मन कितना तगड़ा है और आपका विचार कितना तगड़ा है उससे फ़र्क पड़ता है। और अगर वो तगड़ा है और वो आप लगातार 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 तगड़ा कर रहे हैं, हिम्मत वाला कर रहे हैं, मज़बूत कर रहे हैं, पहलवान बना रहे हैं अपने मन को और अपने विचार को, तो फिर आपका जीतना बहुत जल्दी और तय है, यानी सौ परसेंट गारंटी है कि आप जीतोगे। क्योंकि विचार का और जो मन का युद्ध होता है उसमें करना है क्या, पहले इसको सीख लो कि ये कैसे लड़ा जाता है कैसे नहीं। विचार कहाँ जाता है? मन में, और मन कहाँ रहता है? शरीर के अंदर। तो मन तक विचार पहुंचाना है। इस काम को सबसे पहले जिस व्यक्ति ने जाना और जिसने खोजा और जिसने समझा, उस व्यक्ति को छह साल लगे इस बात को जानने में कि मन के अंदर विचार कैसे जाता है और विचार जाकर मन के अंदर क्या करता है। उस व्यक्ति का नाम सिद्धार्थ गौतम से बुद्ध तब बना जब वो विचार को मन में पहुँचाने की टेक्निक सीख गया, यानी विचार को, बात को कैसे मन में पहुँचाया जाए ये जान गया, तब वो आदमी बुद्ध कहलाया। तो ये टेक्निक विचार को मन में पहुँचाने की हमारी है, भारत की है, जो पूरी दुनिया ने भारत से सीखी। यानी जो मनोविज्ञान है वो भारत की खोज है, वो बुद्ध की खोज है, वो हमारे बाप दादा की, हमारे पितामह की खोज है। यही युद्ध की सबसे बड़ा तोप, सबसे बड़ा हथियार, सबसे बड़ा रॉकेट, सबसे बड़ा जहाज़, सबसे बड़ा बंदूक, सबसे बड़ी गोली, यही बात है। अगर इसको आप सीख लोगे कि विचार मन में कैसे जाता है तो दुनिया की कोई ताकत हरा नहीं सकती। तो किसी का विचार आता है मन में, उसको रोक सकते हो, रुक जा भाई, ये विचार हमारे काम का नहीं है। और अपने विचार के, अपने काम के विचार को मन में आने दोगे तो कहोगे ये विचार हमारे काम का, इसको मन में आने दो। और किसी का कचरा विचार अगर मन के अंदर है तो उसको निकालने की भी आपको टेक्निक आ जाएगी। अगर आप मेरी बात ध्यान से सुनोगे या बुद्ध को पढ़ लोगे या बाबा साहब को पढ़ लोगे। बाबा साहब क्या कहते हैं? Cultivation of mind is the ultimate aim of human. यानी मनुष्य का जो सबसे प्राइम ऑब्जेक्ट है, सबसे महत्वपूर्ण काम है, वो है अपने मन की खेती करना। मन की खेती के लिए कह रहे हैं भाई सुन लो, गन्ने उगाने के लिए नहीं कह रहे हैं, मन में विचार उगाना है, मन की खेती के लिए कह रहे हैं। अंग्रेजी में बोलते हैं, हिंदी में सरल बताता हूं। और बुद्ध कहते हैं अपने पहले वाक्य में कि जो मन में आता है वो प्रधान होता है, मन सारे काम का ड्राइवर है, मन पूरे शरीर का ड्राइवर होता है, मन जहां ले जाए वहां जाता है, जैसा मन होता है वैसा व्यक्ति काम करता है। दोनों सेम बात कहते हैं। और भी लोगों ने मन पे बहुत सारी बात की है, मन का एक वीडियो बना रखा है, देख लेना, उसमें मैंने बिल्कुल क्लियर बता रखा है। तो यहां गड़बड़ कहां हुई? लगभग 80 के दशक में, यानी 2080 के आसपास में जो लोगों ने काम शुरू किया, उन्होंने पढ़ा तो Ambedkar, बुद्ध तो पढ़ा नहीं, पढ़ा Ambedkar. और Ambedkar को पढ़ के उन्होंने क्या किया कि जो प्रताड़ना उनको समाज में मिली, जो उनकी मूछें काटी जा रही थी, जो उनको कपड़े फाड़े जा रहे थे, जो उनको गांव में खाट पर नहीं बैठना दिया जाता था, नीचे बैठाया रखता था, चप्पल नहीं पहनने दी जाती थी, घी नहीं खाने दिया जाता था, उनको गालियां दे दे के बोला जाता था, ये सारी जो प्रताड़ना मिली, इस प्रताड़ना का जो प्रतिशोध है वो 80 के दशक में लोगों के मन में था। तो जब उन्होंने डॉक्टर Ambedkar की एनालिसिस ऑफ cast पढ़ी या डॉक्टर Ambedkar के वार्ड में पढ़े या डॉक्टर Ambedkar की किताबें पढ़ी, तो उन्होंने ये देखा कि ये कर कौन रहा है। और उन्होंने पाया, बाबा साहब ने तो शब्द का इस्तेमाल किया है हिंदू, मगर उन्होंने उसको कन्वर्ट करके ब्राह्मण किया, ब्राह्मण किया। तो वो दो बात सीखे बस, हमारा दुश्मन और ब्राह्मण है, ब्राह्मण है। इस बात का प्रतिशोध, इस बात का जो निगेटिविटी थी, उसके लिए उन्होंने क्या किया कि अपने दिमाग में बाबा साहब की पूरी फिलॉसफी की बजाय सिर्फ वो दो शब्द उन्होंने डाल लिए। बाबा साहब ने पूरी जिंदगी अपने दिमाग में ना तो ब्राह्मण रखा और ना ही दुश्मन रखा, वो अपना काम करते रहे। क्योंकि उनको एक शब्द दे देना था, इसलिए एनालिसिस कार्ड में हिंदू शब्द दिया उन्होंने। और बुद्ध ने तो अपने दिमाग में कोई फालतू की चीज कभी रखी नहीं। तो वो जो ब्राह्मण शब्द और जो दुश्मन शब्द आया, उसको अपने दिमाग में डाल के और युद्ध के मैदान में आ गए। कैसे युद्ध के मैदान में आ गए? वैचारिक युद्ध के मैदान में आ गए, मानसिक युद्ध के मैदान में आ गए। अरे भाई, जब आपने अपने मन के अंदर, अपने दिमाग के अंदर पहले ही दुश्मन और पहले ही ब्राह्मण भर लिया, अब क्या भरोगे? अब कुछ नहीं भर सकते। तो हमारे 80 के दशक के बाद के लोगों ने जो हमको सिखाया, वो कविता लिख रहे हैं तो गालियां बक रहे हैं बम्मड़ को और दुश्मन को, वो अगर लेख लिख रहे हैं तो गालियां बक रहे हैं बम्मड़ को और दुश्मन को, वो कहीं भाषण दे रहे हैं तो गालियां बक रहे हैं बम्मड़ को और दुश्मन को, वो दुश्मन वो बम्मड़, वो प्रशंसा कर रहे हैं तो बम्मड़ कर रहे हैं, बड़ा चालाक है, बड़ा शक्तिशाली है, बड़ा फलाना है, बड़ा ढलाना है।
वो परेशान है, प्रताड़ित हैं, जीत नहीं पा रहे हैं तो कह रहे हैं बम्मड़ कुछ भी कर सकता है। ये बम्मड़ बड़ा भैया बड़ा शातिर है, ये कुछ भी कर सकता है। मतलब उन्होंने हमारे दिमाग में, हमारे बच्चों के दिमाग में और खुद अपने दिमाग में बाबा साहब की पॉजिटिव बात नहीं भरी कि बाबा साहब ने संविधान में we the people दिया हुआ है, संविधान में इकट्ठा होने का दिया हुआ है, बुद्ध ने इतनी ज़बरदस्त चीज़ें दी हैं, उन्होंने बम्मड़ और दुश्मन याद रखा और हमारे दिमागों में डालना शुरू किया। ये निगेटिव चीज़ थी जो हमारे महापुरुषों ने आज तक कभी ज़िंदगी में नहीं की। बुद्ध के पास में लोग लड़ने आते थे, बहुत सारे लोग आए और एक परिवार आया, परिवार के जितने लड़के थे वो सारे सारे बुद्ध के चेले हो गए। तो वो बम्मड़ थे, उनका ये कर्मकांड करके रोटी वोटी खाने का मामला था। तो उनका जो मुखिया था वो समझता था कि हमारी तो रोटी वोटी बंद हो गई, तो वो बुद्ध से लड़ने आया और बुद्ध को खूब गालियाँ बकने लगा। बुद्ध शांत बैठे, खूब गालियाँ बकी उसने। बुद्ध के चेलों ने कहा, जो भिक्खु थे, कि ये गाली पकड़ाया, आप शांत हो। बुद्ध तो सब समझते थे। तो बुद्ध ने कहा कि भाई ये गाली बकरा है, मैंने ली क्या? नहीं ली। तो कोई उपहार लेके आता है, अगर उसे ना लो तो किसके पास रहता है? कह रहा जो लेके आता है उसके पास रहता है। कह रहा तो बस बात खत्म हो गई, शांत रहो आराम से। तो वो शांत रहे और वो सारा का सारा जो उनके मस्तिष्क में आना चाहिए था वो आने नहीं दिया और सारा का सारा उन्होंने वापस कर दिया। तो निकटनाथ लोग थे, वो लड़ने आए, उन्होंने बड़ी बड़ी साजिशें की। उन्होंने कभी कोई ना प्रतिक्रिया दी ना बोले, वो हूँ हाँ भी नहीं करते थे। भिक्खु और भंते जो सामने लोग थे वो कई बार तैस में आ जाते थे, जो कच्चे थे कि हम देखेंगे कौन आया हमारे गुरु को, वो किसी को कुछ नहीं। और जो वो टी, टीचर बनाते थे, जो वो भिक्खु बनाते थे, जब उसकी ट्रेनिंग लेते थे और जब उसकी उपसमता होती थी, उपसमता का मतलब टेस्ट होता था कि तूने सीख सीखा है तो उसका पहले टेस्ट होगा कि तू जानता नहीं जानता है। तो जब उसका टेस्ट होता था, उसकी परीक्षा होती थी, तो परीक्षा में क्या सवाल कंपलसरी था? अगर तू यहाँ से जाता है सिखाने के लिए, लोगों को पढ़ाने के लिए, रास्ते में बच्चे गाली बकते हैं तो क्या कहेगा? अगर वो कहता है कि जी मैं तो बच्चों को मारूँगा डांटूंगा तो परीक्षा में पास नहीं हुआ। अच्छा, अगर डंडों से मारेंगे तो क्या करेगा? तो मैं मैं, मैं भी डंडे से मारूँगा तो पास नहीं हुआ। अच्छा, वो तेरा सर फोड़ देंगे तो क्या करेगा? तो अगर वो प्रतिक्रिया उल्टी देता था तो पास नहीं हुआ। तो भिक्षुओं को ये पता था कि पूरी तरह से पकते थे कि किसी ने अगर पत्थर से मारा तो हम उसका धन्यवाद करेंगे कि उसने हमें डंडे से नहीं मारा। किसी ने डंडे से मारा तो उसका धन्यवाद करेंगे कि उसने हमें सर नहीं फोड़ा। किसी ने सर फोड़ा तो उसका धन्यवाद करेंगे कि उसने हमें चाकू से नहीं मारा। उसने अगर चाकू से मारा, घायल कर दिया तो उसका धन्यवाद करेंगे कि उसने जान से नहीं मारा। और किसी ने जान से मारा तो इस जीवन से मुक्ति मिल गई, ये सोच के शांत रहेंगे और मोक्ष को प्राप्त कर लेंगे। इतनी भारी ट्रेनिंग, इतनी भारी टेस्ट होता था एक एक टीचर का। मरने को तैयार हो तो उतरियो, पिटने को तैयार हो तो सिखाने जाइयो, ईंट खा सकता है लोगों की तो जाइयो, गाली खा सकता है तो पढ़ने पढ़ाने जाना। भिक्खु ऐसे नहीं थे कि आज किसी ने कुछ कह देते उल्टा सीधा बकने लगे, वो ट्रेनिंग नहीं होती थी। ये सारी ट्रेनिंग होती थी। तो कितनी बड़ी ट्रेनिंग थी। इस अहिंसा के सिद्धांत को दुनिया में सबने अपनाया। और ये लंगोटीबाज जो लोग थे भारत में, वो तो अहिंसा के पुजारी हो गए। अरे अहिंसा का तो सबसे बड़ा ज्ञाता, सबसे बड़ा जानकार, सबसे बड़ा प्रोफेसर बुद्ध है। बुद्ध से बड़ा किसी ने अहिंसा सिखाई हो तो बता दो। कितनी भारी ट्रेनिंग दी जाती थी। तो वो ट्रेनिंग हुई तो बुद्ध ने एक शब्द में समझाया कि कोई व्यक्ति अगर कुछ कहे तो उस व्यक्ति को तुम दुश्मन मानो या उस व्यक्ति को मन में बिठा लो। मन में नहीं बिठाना, मन में अगर बिठाओगे तो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि जो मन में घुस के आपके वो तो राज करेगा ना। जो मन में आपके रहेगा 24 घंटे, जैसे क्या मन में है, गाड़ी चलाने जा रहे हैं, गाड़ी में स्क्रैच लग गया, टक्कर हो गई और हमने फटाक से मन में बिठा लिया कि इसका ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, बस ब्लड प्रेशर बढ़ना शुरू हुआ, लड़ाइयाँ हो गई, झगड़े हो गए, क्योंकि मन में बैठा लिया। या कोई हमें गाली दे के चला गया और वो गाली देने वाले गाली दे के भूल भी गया और हम मन में लिए बैठे हैं कि ये गाली दे के गया था, ये गाली दे के गया था, ये गाली दे के गया था, और उस गाली को हम लगातार सौ साल तक, बीस साल तक, तीस साल तक लगातार चिपका के बैठे हुए, ये गाली दे के गया था और रोज जल रहे, ये हमें गाली दे के गया, ये हमें गाली दे के गया। तो गाली देने वाला आपके मन में बैठ गया, आप नहीं है वो वहाँ, मगर वो आपको सताता रहेगा, परेशान करता रहेगा, वो आपको मार के छोड़ेगा, क्योंकि वो आप उससे जल रहे जल रहे हो उसकी गाली में। तो इसलिए जो जानकार हमारे लोग हैं, बुद्ध जैसे, जो कबीर जैसे और जो पिता में है सारे सारे इस मानसिक रोग के बुद्ध जैसे, उन्होंने कहा है कि जब वैचारिक युद्ध में जाओ तो युद्ध को लड़ने से पहले मत हार जाना। अगर दुश्मन दुश्मन को सर पे बैठा लिया तो दुश्मन जीत गया। क्यों जीत गया? आगे बताते हैं कि जो शैतान होता है, शैतान का एक काम होता है कि शैतान आपसे लगातार झगड़ा करेगा, बिना बात के झगड़ा करेगा। आप सड़क पे कहीं खड़े हो और कोई शैतान बुद्धि का बंदा आ जाए, वो कहेगा मेरी तरफ क्यों क्यों देख रहे हो? आप कहोगे मैंने तो देखा नहीं। कह रहा, फिर वो कहेगा मेरी तरफ देखा क्यों नहीं, तेरा इतना दिमाग खराब है, मेरी तरफ दे, देखा नहीं। कह रहा भाई साहब अच्छा देख लेता हूँ, आपने देख लिया तो फिर कहेगा मेरी तरफ देखा क्यों, एक छप्पड़ मारा खींच के, क्योंकि झगड़ना है उसको, लड़ना है। शैतान की जो आमदनी है वो इस बात में है कि वो कितने लोगों को शैतान बनाता है। यानी आपसे लड़ेगा झगड़ेगा तो आपकी शांति खत्म हो गई, तो आपकी शांति को ले गया वो और अपनी अशांति आपको दे गया। तो जो इस तरह के लोग हैं वो जबरदस्ती आपसे झड़ेंगे लगड़ेंगे, वो कुछ नहीं भी लेके जाएँगे तो आपकी शांति ले जाएँगे, आपका सुख ले ले जाएँगे, और यही चाहिए उनको। वो तो अशांति फैलाने के लिए पैदा हुए हैं, शैतान का तो काम ही शांति फैलाना है। तो बुद्ध जैसे लोग और डॉक्टर Ambedkar जैसे लोग इनसे कभी भिड़े ही नहीं, इनसे कभी लड़े नहीं। तुम अपना काम करो, हम अपना काम करें। बहुत लोग भड़काते रहते, नहीं हमें नहीं भड़ना। मगर अस्सी के दशक में जो लोग आए उन्होंने इस बात को समझा नहीं और उन्होंने हमारे लोगों के दिमाग में ये सारा का सारा भर दिया। भाई जब आपने दिमाग में उनका नाम भर दिया, उनका काम भर दिया, उनकी वाहवाही भर दी, दिन रात उनके कसीदे पढ़ते रहते हो, दिन रात ये कहते रहे हो तो ये तो इतना पावरफुल है, इतना शक्तिशाली है, फलाना है ढलाना है, तो मन में तो वो बैठा हुआ है तो युद्ध तो हार गए, लड़ने से पहले हार गए। अब तुम्हारे मन में क्या आने वाला है, अब कौन सा विचार आने वाला है? विचार तो लेके बैठे हो तुम उसका जिससे जाके लड़ रहे हो, और वो विचार पहले ही हावी है। इसलिए अपना विचार हमेशा लेके आना है। तो ये जो अस्सी के दशक बाद में जो लोगों ने छोटे छोटे ग्रुप खोले, एक ग्रुप के बड़े टुकड़े हो गए, ये आज भी क्या कहते हैं, ये दुश्मन है और ये दुश्मन है, दुश्मन का दुश्मन दुश्मन करते रहते हैं पूरे दिन और बमड़ बमड़ करते रहते हैं। उनको ना तो समण दिखाई दिया आज तक और ना उनको दोस्त दिखाई दिया। इस बात को ध्यान रखना। और सारे जितने भी ये संगठन टाइप के लोग हैं, इनसे पूछना भाई तुम क्या करते रहते हो, तुम्हें एक बार भी समझ में नहीं आता कि हम कितने सम्मड़ हैं और कितने सम्मड़ सम्मड़ कहां पर हैं। तुम दुश्मन दुश्मन करते करते और बमड़ बमड़ करते करते तुम खुद के दुश्मन हो गए, और दुश्मनी तुम्हारे मन में इतनी हावी हो गई और तुम्हारे खून में इतनी समा गई कि तुम आपस में ही लड़ रहे हो एक दूसरे से। यानी लड़ाई उसकी थी, अपने मन मस्तिष्क में ले आए और खुद ही लड़ रहे हो, खुद ही टुकड़े हो रहे हैं। भाई जब मन में दुश्मनी रखोगे और दुश्मन दुश्मन करते रहोगे तो खुद ही टूटोगे, और जब मन में दोस्ती दोस्ती करते रहोगे और समण समण करते रहोगे तो खुद ही जुड़ोगे ऑटोमेटिक। तो वी द पीपल कभी जिंदगी में भी ना तो दुश्मन दुश्मन करता है और ना ही बमड़ बमड़ करता है। कई लोग हमारे यहाँ आते हैं जो वहां से ट्रेनिंग लेके आए हुए हैं, वो अपने भाषणों में कहते हैं दुश्मन ये करता है, दुश्मन वो करता है, सुन लेते हैं हम, रिपीट नहीं करते, जवाब नहीं देते। हम जानते हैं कि इसके दिमाग में दुश्मन और बमड़ भरा हुआ है, समण संघ में आया है तो निकल जाएगा, भाषण में आदत पड़ी हुई है तो थोड़े समय बाद निकल जाएगी। नहीं तो महापुरुषों से सीख लो भाई, बुद्ध के किसी एक सेंटेंस में नहीं है कहीं दुश्मन कहा हो, कहीं फलाना कहा हो, कुछ कहा हो ना। अपना काम करना है, अपना चुपचाप। लोग लड़ने आए तो लड़े ही नहीं, चुप रहते थे, मौन रहते थे। अरे बेवकूफ हूं क्या मैं, अपनी शक्ति दूंगा, मैं टाइम दूंगा, जा रहे थे गधाए तो इससे क्या लड़ना, ये तो आए इसलिए कि इससे लड़े, तो शैतान का बच्चा है। तो डॉक्टर Ambedkar को खूब इन्होंने ड्रामा किया, खूब वो अखबार वाले बदतमीजी करते थे, खूब लोग लगे रहते थे, खूब कहते थे ना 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 अपना काम करना, चुप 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 काम करना है, अपना संविधान बनाना है, चुप चुप अपना काम करना है, अपना भगवान बुद्ध का धर्म लिखना है, चुप चुप अपना काम करना, अपने संगठन बनाना है। ये टेक्निक नहीं सीखी हमारे लोगों ने महापुरुषों से। जाने किसकी टेक्निक, शैतानों की टेक्निक सीखा है। ये पतन का बहुत सारे कारणों में से एक कारण है। इसलिए अगर वैचारिक युद्ध लड़ना हो तो पहले मन के अंदर पॉजिटिव विचार आना चाहिए। वैचारिक युद्ध में जिसके अंदर पॉजिटिव विचार रहता है, आधा युद्ध वो वैसे जीत जाता है। और अगर वैचारिक युद्ध में, मानसिक युद्ध में दुश्मन का विचार रहता है, दुश्मन का नाम रहता है और दोस्त है नहीं वहां, तो आधा युद्ध हार गए ना भाई। आधे में तो दुश्मन पहले ही, आप क्या लड़ोगे, क्या खा तो लड़ते रहो। यही कारण है कि अस्सी के दशक से लेके आज तक ये लोग दुश्मन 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 करे जा रहे हैं। एक बार दोस्त नहीं कहते, इनको समझ ही नहीं है। अरे दोस्त दोस्त कहो भैया, आपस में मिल जाओ, काम खत्म हो जाएगा, दो मिनट में काम खत्म हो जाएगा। ये जो तुम तमाम तुमने पैसा खर्च कर दिया और जो लोग और पागल कर दिए लोग, ऐसे पागल कर दिए, मानसिक बीमार कर दिए, रात में दिन में उनको दुश्मन दुश्मन के दिखाई दे देता है, पड़ोसी भी दुश्मन, फलाना भी दुश्मन, फलाना भी दुश्मन। अरे भैया समाज में बैठे हो तो सबका राइट है लड़ने का, सबका राइट है लड़ने का, सब अपने अधिकार के लिए लड़ेंगे। बहुत बार बताया, फिर बता देता हूं, लड़ाई इस बात की है कि समण का बच्चा डॉक्टर बनेगा या बमण का बच्चा डॉक्टर बनेगा, तुम्हारा बच्चा झाड़ू उठाएगा या उसका बच्चा झाड़ू उठाएगा, तुम्हारा बच्चा टट्टी उठाएगा या उसका बच्चा टट्टी उठाएगा, तुम्हारा बच्चा दुकान पे बैठेगा या उसका बैठेगा, ये लड़ाई है। तो इसके लिए वैचारिक लड़ाई को विचार से करो, शरीर से मत करो, शरीर को मत जलाओ, दिमाग को पागल मत करो। हमारी संख्या बहुत ज़्यादा है, हमारी संख्या इतनी ज़्यादा है कि अगर हम दोस्त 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 करते रहें, दोस्त दोस्त करते रहें, समर समर करते रहें और इसी को जपते रहें, इसी का रिपीटेशन करते रहें, तो आप यकीन मानना हम वैसे जीत जाएँगे। और अगर हम उल्टा करते रहेंगे तो हम कितनी भी संख्या में ज़्यादा हैं, हम तो बिखरते जाएँगे, बिखरते जाएँगे, बिखरते जाएँगे, बिखरते जाएँगे, और ऐसे ही होता जा रहा है। इसलिए महापुरुष ये कहते हैं कि जैसा मन होता है वैसी वाणी होती है, और जैसी वाणी होती है वैसे कर्म होते हैं। तो मन को ठीक करो भाई, पहले मन में दोस्त दोस्त लाओ। अब जितने भी ये संगठन वाले लोग हैं, उनतीस लाख संगठन है, अब ये सारे सारे बेवकूफ़ जैसी हरकत करते हैं, आपस में दुश्मन दुश्मन खेलते हैं, खुद ही दुश्मन हो गए। अगर ये दोस्त दोस्त करते तो ये इकट्ठे होते चले जाते, तो ये सारे एक ही संगठन बन जाते, तो वही संघ बन जाता और वही बनना चाहिए था। इनको समझाए कौन? तो हम समझाएँगे इनको, क्योंकि अगर हम समझाएँगे नहीं तो हम ही मारे जाएँगे। तो इसलिए अपनी जान बचानी है, अपने बच्चों की बचानी है, तो हमारी मजबूरी है, हमको समझाना पड़ेगा, तो समझाएँगे। तो इनको समझा रहे हैं, मगर ये मान नहीं रहे हैं। तो कारण ढूंढा, भाई क्यों नहीं मान रहे हो? तो पता चला कि भाई साहब संगठन नहीं है अब ये, अब ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, इनमें बाकायदा फंडिंग होती है, इनके अकाउंट होते हैं, इनका अकाउंट जनरल बैठता है, पूरे साल का खर्चा निकालते हैं, इनके कूपन छपते हैं, वहाँ पैसा आता है, इनको आदत पड़ गई है, ये आदत से मजबूर हो गए हैं। और आदत तो भाई इतनी बुरी होती है कि दूध बहुत अच्छी चीज है, मगर जिसको रात को दूध पी के नींद आती है उसको रात को दूध ना मिले तो वो उसको नींद नहीं आती। तो कहते हैं शराब भी खराब नहीं है, दूध भी खराब है अगर उसकी आदत पड़ जाए। इसलिए भगवान बुद्ध ने बताया है कि जो आदत पड़ जाए, जिसका राग हो जाए, वो चीज खराब होती है, तो दूध भी खराब हो सकता है। तो ये एक तरह से इन्हें आदत पड़ गई है कि इन्हें हर साल पर्ची कटवानी है, हर साल इनकी आसामी फिक्स है, मगर हमें तो जान बचानी है। तो सीधी सीधी बात है कि इनकी आदत को खत्म करना है। तो इनसे कहा, अरे भैया बंद करो, ये क्या है, हम सारे सारे अधिकार चले गए हमारे, सब चले गए, तुमने इतने सारे दफ्तर खोल लिए, इतने सारे संगठन खोल लिए, इससे क्या फायदा, एक ही भतेरा है। बाबा साहब ने कब कहा था कि ऑर्गेनाइज होने का मतलब है हजारों संगठन खोलो? भगवान बुद्ध ने कब कहा था कि संघ में शरण में जाने का मतलब है तुम बहुत सारे संघ के नाम से संगठन बना लो? इन्हें ना सुनी किसी ने भी। बहुत सारी मेहनत की हमने, हमारे जैसे लोगों ने बहुत कहा, तो कहा भैया क्या करें, तो समझ में आया कि जिससे आदत पड़ी हुई है वो चीज हटा दो। तो आदत किससे पड़ी हुई है भाई? दूध पिए बिना इनको नींद नहीं आती, तो दूध बंद कर दो भाई, नींद आ जाएगी। तो दूध बंद कर दिया, एक आध दिन तो परेशानी होगी, उसके बाद समझ में आ जाएगा। तो इनके पैसे बंद कर दिए, अभी पैसे बहुत तेजी से बंद हो गए। अब इनको कहते हैं पैसे देंगे तब इकट्ठे होके आओगे जब।
अब ये मत्था मार रहे हैं, अभी तो गालियों पर उतर आए हैं, अभी तो गाली दे रहे हैं, थोड़ी देर बाद डंडा वंडा लेकर ढूंढेंगे we the people समण संघ के लोगों को, तो आप तैयार रहना, कहीं से कोई डंडा वंडा आए तो इसका मतलब है कि हम ठीक ट्रैक पर जा रहे हैं। जब इनके पैसे बंद हो जाएंगे और पैसे में हम बार बार कहेंगे इकट्ठे हो जाओ तो उनको इकट्ठा होना पड़ेगा, नहीं तो उनके धंधे बंद हो जाएंगे, तो धंधे तो बंद करेंगे नहीं, तो ये इकट्ठे होंगे, तो इकट्ठे होकर ये सारे सारे आएंगे, फिर ये ड्रामा करेंगे, देखो हम इकट्ठे हो गए अब पैसे दे दो, कहना ना ऐसे ना दें भैया, सारे इकट्ठे हो जाओ और सिस्टम को बनाओ गण परिषद में। ये जो व्यक्तिवाद मनुस्मृतिवाद का जो संगठन का जो सिस्टम बना रखा है इसको खत्म करो, क्योंकि जैसे तुम पैसे लोगे फिर टूट जाओगे, तुम्हारी तो आदत खराब है। तो ठोक बजा के कहना भैया पहले ठीक हो जाओ, तो इनको होना पड़ेगा, हर हालत में होना पड़ेगा, क्योंकि इनको पैसे की आदत और बीमारी बहुत बुरी तरह से पड़ी हुई है। एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका यह है कि इनका इंतजार ना करें इकट्ठे होने का, हम इकट्ठे होने शुरू हो जाएं। यानी ये नेता लोग जब इकट्ठे होंगे हो जाएंगे, अभी तो पैसा बंद होने में साल लगेगा, इस बीच में हम इकट्ठे हो जाते हैं। बस ये बात अच्छी तरह से समझना है कि हमको जुड़ना है, जुड़ना है, जुड़ना, जुड़ना है, जुड़ना है। डॉक्टर यूवी सिंह जी ने आपको यहाँ समण संघ की सारी खासियत बता, बता दी है। फिर भी किसी को कोई समझ में ना आए तो वो पूछ ले, किसी साथी से पूछ ले और किसी से पूछ ले, क्योंकि जिद हमारी जुड़ने की है, जिद हमारी जीतने की है, जिद हमारी जिंदा रहने की है, इसलिए हमें हर हालत में जुड़ना ही है। और जुड़ के सारे फायदे होते हैं। जुड़ने के लिए यहाँ आप जो भी व्यक्ति हैं वो कह सकते हैं कि मुझे ज्यादा काम करना है, तो यहाँ जितने साथी बैठे हुए हैं वो कोई भी फोन नंबर ले लेगा, आपसे बात कर लेगा। बाकी बातें वीडियोज में बहुत सारी वीडियो बनाई है, उनको आगे भेजते रहें, उनको देखते रहें, बहुत सारी बातें उसमें हैं, क्योंकि यहाँ समय ज़्यादा हो रहा है और आज डॉक्टर की मीटिंग है, तो डॉक्टर भी अपनी अपनी बात रखेंगे दो दो चार चार मिनट। तो इसी के साथ में जुड़ें और जोड़ें, और जिद है जुड़ने की। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu.